भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि पोषण अभियान का सात हजार रुपया खाते में आया है, जिसका एक ये मैसेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि सात हजार रुपया जो है वो कल क्रेडिट हुआ है। तारीख भी आप 16 फरवरी यानी कल परसों का ये डेट है और कल ऑल इंडिया को ये सूचना 17 को भेजी गई है और आज आप ये देख पा रहे हैं। यानी बात करें अगर हम पैसे की तो 16 फरवरी को ये पैसे खाते में बहन के सक्सेस हुए हैं, जिसके बाद बहन ने इसको देखा और फिर अगले दिन ऑल इंडिया को प्रसारण के लिए भेजा। ये पैसे पोषण अभियान के हैं जो भी आप यहाँ पर मैसेज में ही देख पा रहे होंगे। साथ ही साथ इस मैसेज को भेजा किसने है, सबसे जरूरी ये बात है कि पैसा आया कहां पे है। तो पैसा आया है सुपौल जनपद में, जहां से आती हैं रंजना कुमारी बहन, और उन्होंने ही ऑल इंडिया को ये एक मैसेज भेजा है, स्क्रीनशॉट जो पैसे खाते में आए, साथ ही साथ लिख कर के भी उन्होंने भेजा है। आइए देखते हैं उन्होंने क्या लिखा है और क्या वो इस मामले में कहना चाहती हैं। उन्होंने लिखा है कि भैया जी कल मेरे यहाँ सात हजार पोषण अभियान का पैसा आया है, सुपौल जिला है और मैं छतरपुर परियोजना से हूँ, केंद्र संख्या दो सौ उन्यासी है, आंगनबाड़ी वर्कर हूँ, रंजना कुमारी, जिला परियोजना। ये सब आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो सभी भाई बहनों ने जो है देखा है कि ये पैसे सुपौल जनपद के हैं। सुपौल जनपद में आंगनबाड़ी बहन रंजना आती हैं। सब कुछ उन्होंने बताया है, अपना केंद्र संख्या तक बताया है कि उनके वहां पर ये पोषण अभियान की सात हजार रुपये की धनराशि पहुंची है। तो सुपौल जनपद बिहार में पड़ता है, तो आपके वहां अन्य जनपदों में या सुपौल में ही अलग अगर बहनों के कहीं और आए हों तो जानकारी ऑल इंडिया को भेज सकती हैं या कमेंट में भी लिख सकती हैं। बाकी ये पैसे ना तो उत्तर प्रदेश में आए हैं ना किसी अन्य जनपद जो है राज्य में आए हैं। तो ये जानकारी सुपौल जनपद बिहार से है। वहीं अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के मेरठ जनपद से भी इसी तरह से एक जानकारी आई है। शशि किरण बहन है, मेरठ जनपद से आती हैं। तो उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से उन्होंने अपना एक ये मैसेज स्वरूप जानकारी भेजी है, जो कि ये पैसा 2000 इनके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। आप सब बहनें देख पा रही हैं। लिखा भी है बहन ने कि सुधांशु भैया अभी ये 2000 रुपए का ये मैसेज आया है, ये किस मद में हो सकता है। तो पहली बात, ये मैसेज पूरा नहीं है, अगर पूरा होता रंजना बहन के मैसेज की तरह, जिसमें लिखा है कि पोषण अभियान के तहत वो पैसा भेजा गया, लेकिन यहाँ पर मैसेज थोड़ा आधा अधूरा है या ऊपर का ही है। फुल ट्रांजैक्शन में आप इसको टच करना, फिर शायद कुछ डिटेल और इसमें लिखी हुई मिल जाए, कहाँ से आया या कैसा है। 2000 इनके खाते में ये आया है, जिसके बारे में उत्तर प्रदेश के मेरठ जनपद से शशि किरण बहन ने भी जानकारी भेजी है। तो बिहार प्लस उत्तर प्रदेश, दो जगह से आपने देखा, बिहार के सुपौल से और उत्तर प्रदेश के मेरठ से कुछ पैसे आने की जानकारियां निकल के आई हैं। वहीं आगे कुसुम तिवारी बहन है जो कि गोंडा जनपद से आती हैं। बात करें अगर कुसुम तिवारी बहन की, तो उन्होंने एक जो है यूट्यूब पर पड़ा हुआ वीडियो भेजा है, जो कि आंगनबाड़ी बहनों का गोंडा जनपद में प्रदर्शन देखने को मिला था, उसी से रिलेटेड एक वीडियो भी भेजा है और यूट्यूब पर पड़ा वीडियो भी भेजा है। तो ये चीज़ें आप सब देख रहे हैं कि यूट्यूब पर पहले से अपलोड हैं कई वीडियो और उसके बाद कहीं जाकर के काफ़ी लेट बहनों ने जानकारियां भेज पाई हैं। और वैसे भी ये देखो, ये वाला पहले ही पड़ा था चैनल यूट्यूबों पर और उसके बाद ये चीज़ें आई हैं। तो कहीं ना कहीं बहनों, मैं हमेशा कहता रहता हूं, जब भी कुछ प्रसारण के लिए भेजना हो, खास तौर पर धरने के वीडियो अगर हैं तो उनको अपना खुद के फ़ोन से रिकॉर्ड कर लो, या वहाँ पर जो बहनें हो जिसके पास अच्छा फ़ोन हो उनसे रिकॉर्ड करवा लो, ऑल इंडिया के व्हाट्सएप पर भेज दो, तो कोई कॉपीराइट जैसा कंटेंट नहीं रहेगा, किसी यूट्यूब चैनल पर वो वीडियो पहले से अपलोड नहीं होगा, तो आसानी से वो चीज़ें यहाँ अपलोड हो जाएंगी। लेकिन इस बार जो देखने को मिला कि बहनों ने जानकारियां नहीं भेजी, वैसे कोई बात नहीं, मर्जी उनकी है। रागिनी बहन है, कन्नौज से आती हैं। अगर हम बात करें कन्नौज की, तो आप देख रहे हैं कि वहां पर भी आंगनबाड़ी बहनों का जो आधार प्रमाणीकरण है और मोबाइल नंबर का जो सत्यापन है, वो चीज़ों का जो काम है वो वहां पर कराया जा रहा है। बहन ने कहा कि रागिनी देवी कन्नौज से, भैया जी हमारे यहाँ आज ये मैसेज आया है और ये मैसेज वही है, आंगनबाड़ी बहनों को सीडीपीओ कार्यालय में आधार कार्ड मेन वाला, नियुक्ति पत्र ओरिजिनल, साथ ही शैक्षणिक प्रमाण पत्र, वो सब चीज़ें वहां पर ले जानी है। मोबाइल नंबर भी जो आधार से लिंक हो तो और पोषाहार वितरण में प्रयोग किया जाने वाला हो, तो ये सब चीज़ें वहां ले जानी है और फिर आपका प्रमाणीकरण वो करेंगे। पूर्व में ऑल इंडिया पर सब बताया जा चुका है। उम्मीद है सबने वीडियो देखा होगा, समस्त जानकारियों से आप अवगत होंगे। पुनीता बहन है, आजमगढ़ से आती हैं और आजमगढ़ से उन्होंने दो फोटो भेजी हैं। एक फोटो में बहन ने जो है कुछ उनके वहां जो किताबें मिली हैं जिसका फोटो भेजा है। भैया जी मुझे बीआरसी से जो है बुक मिला है, पुनीता वर्मा बहन है, और नीचे बच्चों की भी फोटो दिखाई दे रही है, तो किताबों की फोटो आप ये सब देख पा रहे हैं।
काफ़ी किताबें हैं। ये बच्चों की संख्या के हिसाब से ही बहनों को कई जगह दी गई हैं, जिसके बारे में बहनों ने पहले ही जानकारियां भेजी थी। प्रमिला बहन है, वाराणसी से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से एक ये आ, जो है रजिस्टर का फोटो भेजा है। आंगनबाड़ी केंद्र पर हाथ कुक्ड मील की ये पंजिका है, आ, जिसके नीचे बहन ने लिखा है कि भैया जी नमस्ते, हमारे यहाँ यह रजिस्टर तीन सौ रुपये में जो है यह दिया गया है, यानी तीन सौ रुपया लेकर के यह रजिस्टर आंगनबाड़ी बहनों को दिया गया है। क्या और कहीं ऐसा है? तो जी हाँ, बहुत सी जगह तीन सौ, कहीं पाँच सौ, कहीं इससे भी ज़्यादा जो है पैसे विभाग ने लिए हैं और कहीं कहीं रजिस्टर में भी एक नहीं तीन तीन रजिस्टर भी मिले हैं। तो हर जगह की सिचुएशन अलग अलग है। वहीं हमारे पास एक और मैसेज आया है, नजीन खातून बहन हैं और उन्होंने एक जानकारी भेजी है कि दोपहर को एक बहन हमारी गाजीपुर जनपद से ही थी, देवकली, जिनका निधन हो गया। तो बहन देवकली की आत्मा की शांति के लिए आप सब भाई बहन कमेंट बॉक्स में ओम शांति जरूर लिखना। और वहीं ये जानकारी नजीन खातून बहन ने ऑल इंडिया को प्रसारण के लिए गाजीपुर जनपद से भेजी है। तो आगे चलते हैं और आपको बताना चाहेंगे कुछ कमेंट्स भी लगे हैं, आइए इन पर भी हम सब थोड़ा ध्यान देते हैं और देखते हैं कि बहनें क्या कह रही हैं और किनकी क्या समस्याएं हैं, क्या चर्चाएं चल रही, तो कमेंट भी कुछ दिखाना चाहेंगे। भैया जी मेरे जिला इटावा राज्य उत्तर प्रदेश में ब्लॉक जो भरथना है उसमें कई महीने से पीएलआई नहीं आया। यानी बात करें उत्तर प्रदेश के इटावा जिले की, जहां पर जो ब्लॉक भरथना है वहां पर आंगनबाड़ी बहनों का कई महीनों से पीएलआई नहीं मिल रहा, जो कि समस्या बनी हुई है। विभाग कृपया इस मामले में वहां पर संज्ञान ले। भैया जी सुपरवाइजर का प्रमोशन के बारे में भी कुछ जानकारी दें। आंगनबाड़ी से सुपरवाइजर का प्रमोशन कब होगा? यूपी मुजफ्फरनगर से एक बहन है जिन्होंने कमेंट किया। तो बहन आ, प्रमोशन कब होगा? अब इतनी जल्दी तो उम्मीद नहीं है, क्योंकि 2017 का प्रमोशन तो 2023 आते आते मुश्किल से हो पाया। लेटर वेटर शायद किसी बहनों को मिल चुके थे, लेकिन अभी आगे का पता नहीं कि कब तक क्या चीज़ें हो पाएंगी या कब तक मिल पाएगा, वो तो फिर वक्त बताएगा कि कब प्रमोशन के लिए जो है आती हैं फॉर्म वगैरह, फिर आप लोग अप्लाई करेंगे या आगे क्या होगा। तो जैसे कोई जानकारी आएगी तो बता देंगे। अभी विभाग से कोई इस बारे में लिखित रूप में भी चीज़ें नहीं आई। लखनऊ के उन्होंने इसमें लिखा है, लखनऊ औरंगाबाद फर्स्ट आंगनबाड़ी कार्यकर्ती काकोरी ब्लॉक से हूँ, मेरा पोषण ट्रैकर पर पूरा है काम और फिर भी हमारा पीएलआई माह अगस्त से नहीं आया। यानी बात करें अगर पीएलआई की तो लखनऊ के काकोरी ब्लॉक से भी जानकारी आई है, वहां पर बताया जा रहा है कि पीएलआई का पैसा अगस्त से बहनों को नहीं मिल रहा। साथ ही भैया यहाँ पर एक मैसेज आया है, भैया जी मेरी तबीयत ठीक नहीं रहने के कारण मैं सात से आठ महीने पहले आंगनबाड़ी ऑफिस में एप्लीकेशन दे दी। अब एप्लीकेशन दे दी और साथ में अब उनका कहना है अभी आंगनबाड़ी वापस ज्वाइन करना चाहती हूँ, अभी मैं क्या करूँ। ये है यहाँ पर राजस्थान से। तो राजस्थान राज्य से एक बहन है जिन्होंने सात आठ महीने पहले एप्लीकेशन दे दिया। अब एप्लीकेशन का मतलब शायद इनका इस बात से हो कि इन्होंने इस्तीफा दे दिया अपनी जॉब से। तो देखो, इस्तीफा देना और एप्लीकेशन देना अलग-अलग चीज़ें हैं। एप्लीकेशन कई चीज़ों के संबंधित दी जा सकती हैं, जैसे आपको मेडिकल समस्याएं हैं तो उससे रिलेटेड आपने दी है या क्या किया, या आपने डायरेक्ट विभाग में इस्तीफा दे दिया कि नौकरी छोड़ने का। अगर आपने नौकरी छोड़ दी थी तो फिर आपको नौकरी मिलना मुश्किल है, यहाँ तक कि बहुत ही मुश्किल है। मुझे उम्मीद नहीं है कि दोबारा वहीं पर आप ज्वाइन कर पाएंगी। हाँ, अगर दिक्कत थी, तबीयत ठीक खराब थी तो आप मेडिकल वेडिकल लगाती, उसके बाद चीज़ें होती तो बात अलग थी। और उसमें हर बहन को यही सलाह है, अगर दिक्कत है तो अपना मेडिकल लगाओ जहाँ इलाज चल रहा है, उनसे डॉक्टर से रिपोर्ट बनवा लो, डीएम के पास जाओ, उनसे अपना अनुमति ले लो, ये सब चीज़ें करके विभाग में फिर लगा दो। जैसा कुछ हो, अगर इस, इस तरह का लाभ मिलता होगा विभाग से कुछ दिनों का छुट्टी वुट्टी का, तो उसका प्रावधान होगा तो बताया जाएगा। लेकिन अगर आप सोचें कि इस्तीफा दे करके फिर काम पर आ जाएंगे तो फिर बहनों ये चीज़ें दिक्कत भरी आपके लिए हो सकती हैं। साथ ही लिखा गया, सुधांशु भैया जी नमस्ते, मैं बेला भारती ब्लॉक महाराजगंज, ब्लॉक जो है जो, लिखा गया बेला भारती जौनपुर से और ब्लॉक महाराजगंज से। हमारे यहाँ तीन रजिस्टर मिले हैं, दो चार्ट मिले हैं और बारह हजार में झाड़ू न पोछा न जो है यहाँ पर पोषक सामान, ना हैंड वाश, ना कोई सामान मिला। अब बारह हजार रुपये नहीं होंगे मेरे हिसाब से, बारह सौ ये कहना चाहती होंगी और गलतीवश इन्होंने बारह हजार लिख दिया है, जीरो ज़्यादा बढ़ा दिया। तो बारह सौ में इनके वहाँ मान सकते हैं कि ये चीज़ें उनको दी गई हैं। रजिस्टर मिले हैं तीन और दो चार्ट मिले हैं। इसके अलावा झाड़ू पोछा, हार्पिक, फिनाइल, हैंडवाश ये कुछ नहीं मिला है, जिसके बारे में इनका अपना कहना है। साथ ही भैया जी हमारे यहाँ विजयीपुर जो ब्लॉक है पाँच सौ रुपया रजिस्टर के मांग रही हैं, कोई कुछ नहीं बोल रहा है। ऐसे देखो हर जगह अलग अलग, कहीं तीन सौ, कहीं पाँच सौ, कहीं बारह सौ, कहीं हज़ार, ऐसे ऐसे भी पैसे लिए गए हैं। अब इन चीज़ों को लेकर के आ, सारी जानकारियां ऑल इंडिया पर पूर्व में दी गई हैं, कितना पैसा किस चीज़ के लिए आया है, उसमें क्या-क्या मिलना है। अब बाकी चीज़ें बहनों आप पर भी तो निर्भर करती हैं। हमारा काम है आपको सही तरीके से आईना दिखाना, सच्ची जानकारी देना, आदेश दिखाना, नियम कानून जो आए हैं आदेशों में वो दिखा देना। उसके बाद बहनों आपके साथ क्या हो रहा, शोषण हो रहा, जो भी हो रहा, तो अगर आप स्वयं उसके खिलाफ खड़ी नहीं होंगी तो आप ये उम्मीद बिल्कुल ना करें। मैं अपनी ही बात नहीं कर रहा, किसी से भी आप उम्मीद ये नहीं लगा सकती, ना ही कोई आपको उस बारे में जो है न्याय दिला सकता। तो इसीलिए जब तक आप अपने हक के लिए एप्लीकेशन नहीं देंगी किसी कार्यालय में, अधिकारी को, डीएम को या कहीं बड़ी जगह कि ये सब हो रहा है या भ्रष्टाचारी हो रही, तो एंटी करप्शन टीम को आप सूचित नहीं करेंगी, तो कैसे फिर वो चीज़ें आपकी समाधान हो पाएंगे। कई बहनें सोचती हैं नाम ना आए, मुझे ना बताना, ये हो जाए, तो बहनों ऐसे कैसे संभव है? या तो उन चीज़ों अगर भ्रष्टाचारी हो रही तो सबूत दीजिए वीडियो बना करके, तो चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन ना तो सबूत बहनें दे पाती, जुटा पाती, और ना ही जो है अपना नाम बताने के लिए आगे आती। तो बहनों फिर आपके हक के लिए कौन मैदान में आ जाएगा, अधिकारी पर कौन उंगली उठाएगा? और उठाएगा भी तो जब उनके, जब मेन जो इंसान है आप जैसे लोग, जब वही साथ नहीं खड़े होंगे, उनके खिलाफ नहीं खड़े होंगे मैदान में, तो फिर रहा कौन? तो फिर हमारे जैसे लोगों के द्वारा उठाई गई आवाज़ें फिर फर्जी करार दे दी जाएंगी और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। इसीलिए ऑल इंडिया पहले मांगता है सबूत। दूसरी बात, आप लोगों में से फिर अगर नहीं सबूत जुटा पा रही तो फिर लड़ने में सक्षम हो, हिम्मत दिखाओ और अपना लिखित शिकायतें कीजिए, तो वो चीज़ें आप पर निर्भर करेंगी। तो या एंटी करप्शन टीम है, नंबर निकालो गूगल से, फ़ोन मिलाओ, फट से जो है चुपके से जांच हो जाएगी, पकड़ लिए जाएंगे रंगे हाथ। कई जगह ऐसे छापे पड़ते हैं। खैर आगे जानते सब कोई है लेकिन करना कोई नहीं चाहता। सच्चाई कड़वी बहनों भाइयों यही है कि हर कोई टटिया की आड़ में जो शिकार खेलने वाली कहावतें होती हैं वही सब चलता है कि किसी के दूसरे के कंधे पर रख करके बंदूक चलाना। और ये जो है अमूमन आपको सौ में सत्तर परसेंट ऐसे ही मिल जाएगा। खैर समझने वाले चीज़ों को समझते हैं। प्रधानाध्यापक लिखा गया है पूरा पैसा लें पर खाना तो ढंग का खिलाएं, दाल पानी की तरह केवल आलू सोयाबीन की सब्जी, इस तरह से एक मैसेज लिखा गया। देखो अब बात आती है जैसे खाना खिलाने की, कितना क्या, तो वो तो प्रधानाध्यापक ही समझ सकते हैं कि कितना पैसा आया है और उस हिसाब से कितना भोजन कितने में बन पाएगा। क्योंकि अगर बहनों हम खुद सोचें, अगर साढ़े चार रुपये जो है रुपया शायद टोटल या कुछ है ऐसे ही समथिंग है, साढ़े चार रुपये में वो भी रसोइयों का जो है मेहनताना भी पचास पैसे जुड़ा है और कन्वर्जन कॉस्ट का तो शायद साढ़े तीन रुपया या तीन रुपया पचहत्तर पैसा ऐसे कुछ समथिंग होगा। अब बहुत कम पैसे हैं, इतने पैसों में आप सोचो कहाँ से खाना मिल जाएगा। पाँच रुपया तक का नहीं बैठ रहा है खाने में और अच्छी गुणवत्ता कहाँ से आएगी। तो फोकस इस बात पर करना है कि सरकार थोड़ा इसका बजट में जो ये मानक रखे गए हैं इतने पैसे में इतना ये देना, उसको थोड़ा बढ़ाए तो गुणवत्ता अपने आप बढ़ जाए। लेकिन खैर जो भी है आगे का अपना जिम्मेदार वो जानेंगे। भैया जी जब पैसा दे, जो है दे कर के ही विभाग से रजिस्टर और कोई सामान लेना है तो विभाग हमें पैसे की जगह डायरेक्ट सामान ही दे देता, सस्ते दाम का सामान लेके विभाग तेरह सौ में बेच रहा है। तो इसमें वही चीज़ें हैं कि अधिकारी मुनाफा कमा रहे हैं, अन्यथा और ये ऐसा होता है कि पैसा आपके खाते में आ गया, चीज़ खरीदी आपने, समझ लेना, तो महंगा खरीदा सस्ता खरीदा, उसका जिम्मेदार कौन? आप हुई कि आपने तेरह सौ में ये चीज़ खरीदी या इतने में खरीदी, ठीक, तो जिम्मेदार हुई आप। कल को कोई कार्रवाई होगी तो आप पर, आपने ये कम खरीदा ज़्यादा खरीदा, आप सवाल भी नहीं उठा सकती। और वहीं मुनाफा खा गए अधिकारी, ऊपर से विभाग से आएगा सस्ता सामान जो है और महंगे दाम में अगर आ गया तो उसको जो आप लोगों को सौंप दिया जाएगा, बिल बाउचर महंगे महंगे लग गए, दाम वो माल सस्ता ही है। फिर कोई कल को अगर आ, सवाल उठा देगा उन अधिकारियों पर कि ये तो इतनी ही कीमत का बाजार में मिलता, आप तो इतने पैसे चढ़ाए हैं बजट में, जो यहाँ पर घोटाला हो गया, तो घोटाले में वो पकड़े जाएंगे। तो इसीलिए पैसा भेजो आंगनबाड़ी के, आंगनबाड़ी से निकलवा लो और फिर आंगनबाड़ी को ही जो है तीन सौ की चीज़ तेरह सौ में बेच दो। ये चीज़ें हो रही हैं और ये आप सब खुद जानती हैं बेहतर ढंग से, जितना हम जानते हैं उतना आप भी समझते हैं। आपके घर में भी पढ़े लिखे सब लोग हैं और आप भी सब बहनें अब समझदार हो चुकी हैं, क्योंकि पहले का वक्त कुछ और था। अब बहनें अपने हक के लिए और हर एक चीज़ों को बारीकी से समझती हैं और जागरूक हो चुकी हैं। वहीं देखिएगा, नमस्ते भैया जी, बाल सेवा योजना या फॉर्म हमने एक बच्चे का भरवाया था ग्यारह सितंबर दो हज़ार तेईस में, आज तक कोई जांच नहीं आई, पाँच महीने हो गए, बच्चे की मां के खाते में कोई पैसा नहीं आया। फॉर्म जहां जमा किया था वहां कई बार जानकारी लेने गए, लेकिन कोई सही जानकारी नहीं बताई गई। अगर किसी ने ऐसा फॉर्म भरवाया है तो जानकारी बताएं कि खाते में पैसा आने में कितना समय लग जाता है। न्यूज में दी गई सभी जानकारी अच्छी है। तो इस तरह से एक बहन है जिन्होंने भी जो है एक ये चीज़ें बताई। बाल सेवा योजना वाला शायद फॉर्म हो, उसी से रिलेटेड बातें कही गई हैं। तो बच्चे को लेकर के बातें आई हैं कि जांच वाँच भी नहीं आई, कुछ नहीं हुआ। हमारे डिंडौरी जिले में भी मानदेय नहीं आया है, इस तरह से वहाँ से भी एक मैसेज था। और एक मैसेज है, अगर मानदेय दो जो है बीस हज़ार से कम मिले तो आंगनबाड़ी नौकरी से अच्छा है मजदूरी करना। ये चीज़ें यहाँ पर एक बहन है उन्होंने अपनी लिखी हैं। साथ ही भैया जी नमस्ते, मैं आजमगढ़ के सिविल लाइन से बोल रही हूँ, गीता चौरसिया। और दो हज़ार अट्ठारह में ही प्रधानमंत्री जो है और योगी वाला हो गया है, एक सौ साठ हर महीने में कटता है, यानी प्रधान वो बीमे की बात कर रही हैं, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, उसी से रिलेटेड। उन्होंने कहा है कि उसका कोई कागज़ हमारे पास नहीं है, ये नहीं है पता चल रहा है कि किसका नॉमिनी में नाम है कि नहीं है, कुछ पता नहीं चल रहा है भैया जी कहाँ से कागज़ मिलेगा, ये सब चीज़ें हैं। यानी बीमा हो गया, बहनों के पास एक कागज़ तक नहीं है इस बीमे से रिलेटेड, और कैसे वो पता करें कि उनका नॉमिनी जुड़ा कि नहीं। तो बहन बहन बैंक जाओ और जिस बैंक में पैसा कटता है जिस अकाउंट से, उस अकाउंट के बारे में बैंक से बा, बात कर लो आप मैनेजर से या किसी से कि क्या हमारे इसमें इस तरह का ये जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति और सुरक्षा बीमा योजना क्या ये चलते इसकी धनराशि कटती है, इससे रिलेटेड इसमें क्या नॉमिनी कोई जुड़ा है कि नहीं, और नॉम क्योंकि और ये भी पूछ लो कि बीमा का जो क्लेम है क्या बिना नॉमिनी के तो मिलेगा नहीं, जब नहीं रहेंगे तो फिर किसको मिलेगा, तो नॉमिनी फिर जोड़ना है, कैसे जुड़ेगा, क्या चीज़ें हैं सर कुछ बताइए। कुछ ना कुछ अपना प्यार से पूछेंगे तो ज़रूर वो आपको बताएंगे। खाली टाइम में जो है जाना इस हिसाब से कि उनके बाद ज़्यादा भीड़ ना हो तो और अच्छे से आपको वो बता पाएँ इससे रिलेटेड। तो ये कुछ बातें हैं जो कि निकल के आ रही हैं। आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।